आज तक की जितनी मैंने एनिमे सीरीज़ या मूवी देखी उन सब में ये वाली जो मूवी है वो सबसे ज़्यादा मैं कहूँगा ख़तरनाक और जो जल्दी से समझ ना आने वाली मूवी है। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ द परफेक्ट ब्लू मूवी के बारे में जो 1997 के अंदर आई थी। और अभी मैं कहूँगा कि 2020 में मैंने अभी तक कोई ऐसी मूवी या सीरीज़ नहीं देखी जो इतनी साइकोलॉजिकल, इतनी थ्रिलर और इतनी हॉरर से भरी हो। अब मैंने एक वर्ड यहाँ पे यूज़ किया है हॉरर। अब उसका मतलब ये नहीं है कि एकदम से कोई दरवाज़ा खुले और उसमें से आवाज़ आए या हाथ बाहर आए, वो हॉरर नहीं होता यार। हॉरर का मतलब होता है कि जिसको देखकर आपकी फट जाए, और ये मूवी वैसी है, ये देखकर आप मतलब मेरा तो यही हाल हो गया था यार, बस पता नहीं आप लोग किस टाइप को, किस चीज़ को आप हॉरर समझते हो, मेरे लिए तो यही हॉरर की डेफिनेशन है। वीडियो में आगे चलने से पहले मैं एक ही सलाह यहाँ पे देना चाहूँगा कि जो 14-15 साल के जो बच्चे हैं, जो निब्बा निब्बी हैं, वो प्लीज़ इस मूवी से दूर रहो, क्योंकि यार ये तुम्हारे समझ से बहुत परे की चीज़ है। तुम जाके पोगो देखो, और जो थोड़े बहुत मैच्योर हो चुके हैं तो उनको मैं यही कहूँगा कि यार देखो ये बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग मूवी है, ये एक बार देखने से मूवी समझ नहीं आने वाली, इसके अंदर बहुत ज़्यादा वॉयलेंट सीन है, न्यूडिटी है, तो प्लीज़ बच्चे इस मूवी से दूर ही रहें। और जब ये रिव्यू तुम्हारा ख़त्म होगा और तब तुम्हारा बहुत ज़्यादा मन करेगा कि भाई ये मूवी जाकर ज़रूर देखें, तो प्लीज़ इस मूवी को कम से कम दो बार देखना, क्योंकि जब दूसरी बार देखोगे तब तुम्हारा जो इसको समझने का जो तरीका होगा, और जब तुम देख रहे होगे कसम से तुम बहुत ज़्यादा इंजॉय कर रहे होगे। ये यूट्यूब पर अवेलेबल है, वहाँ जाकर आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट इसको देख सकते हैं। चलो अब इसकी कहानी पर आते हैं। डोंट वरी, मैं ऐसा कुछ नहीं बताने वाला कि इसमें तुम्हारा कोई इंटरेस्ट खराब हो, बस कुछ एक चीज़ें, ताकि वो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जिससे आपको इसकी कहानी समझने में ज़्यादा मतलब आसानी हो जाए, और कोई स्पॉइलर इसके अंदर मैं नहीं देने वाला हूँ। एक लड़की है मीमा, शायद प्रोनाउंसिएशन यही होगी, एम आई एम ए, जो एक सिंगर है और वो एक ग्रुप से जुड़ी हुई है, चाम नाम से एक ग्रुप है, जापानीज ग्रुप है, उससे वो जुड़ी हुई है। और ये तीन लड़कियां हैं उस ग्रुप में, वो गाना गाती हैं और ऑडियंस इनको बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं, लोग इसे इसके बहुत ज़्यादा फ़ैन हैं। और मीमा जो है वो इन सब की नज़रों में ऐसे बनी हुई है जैसे कि वो बहुत ज़्यादा क्यूट, इनोसेंट और बहुत प्यारी लड़की है। और स्टार्टिंग में देखने पर आपको ऐसा ही फील होने वाला है। तो वहाँ पे वो एक अनाउंसमेंट करती है कि अब वो सिंगिंग छोड़कर एक फुल टाइम actress बनने वाली। जाहिर तौर पर उसके फ़ैन को ये बात पसंद नहीं आने वाली और होता भी ऐसा ही है कि बहुत ज़्यादा, बहुत सारे जो फ़ैन हैं इस बात को लेकर खफा भी हो जाते हैं। और उन्हीं फ़ैन में से एक जो कहेंगे ना पागल सा हो, बहुत सीरियस, बहुत मतलब कि जो बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड है उस पर्सन से, उस सिंगर से, तो वो वो भी बहुत ज़्यादा खफा हो जाता है। उसका नाम होता है मी मानिया, शायद ऐसा ही प्रोनाउंसिएशन है। तो वो इसे स्टॉक करना शुरू कर देता है, इसे लेटर भेजना शुरू कर देता है। अब एक मीमा रूम ऐसे करके एक वेबसाइट होती है, तो किसी पर्सन ने बनाई होती है। तो वहाँ पर जब मीमा को पता चलता है कि एक ऐसी वेबसाइट भी है तो वो वहाँ पे जाती है और वहाँ देखती है कि उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। इवन उसने क्या क्या वर्ड बोले अपनी पूरी डेली लाइफ में, वो एक एक वर्ड भी वहाँ पे लिखे हुए हैं। ये देखकर मीमा डर भी जाती है कि इतनी गहराई से उसे कौन मतलब उसे कौन देख रहा है, कौन उसे इतनी एनालाइज कर रहा है। तो ये चीज़ें वो अपने मैनेजर को बताती है। फिलहाल मैनेजर उस चीज़ को लेकर इतना सीरियस नहीं लगती और इसको भी कहती है कि इन चीज़ों को इग्नोर करो, अपने एक्टिंग पर ध्यान दें। और जब मीमा एक्टिंग स्टार्ट करती है तो उसके मन में एक ही ख्याल बार बार आता है, जब अपना करियर कोई इंसान स्विच करता है एक स्ट्रीम से दूसरी स्ट्रीम में, तो वो यही सोचता है कि यार मैं उसके अंदर कामयाब हो पाऊँगा या हो पाऊँगी, ऐसा उसके मन में ख्याल आता है। और ऐसा ही मीमा के मन में हुआ। उसके मन में जो है वो बार बार यही ख्याल आ रहा था कि क्या उसने सिंगिंग छोड़ के सही किया या गलत किया। और इसी वजह से एक एक स्प्लिट पर्सनैलिटी उसके सामने आती है। एक सिंगर की जो पर्सनैलिटी होती है, एक एक्ट्रेस की पर्सनैलिटी होती है, और यहाँ से एक साइकोलॉजिकल पार्ट यहाँ से शुरू हो जाता है। और ये जो चीज़ें हैं यहाँ तक पहुँचने में टेंशन मत लो, आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ पाँच से सात मिनट ही वेट करना होगा। इतनी जल्दी जल्दी आपको ये चीज़ें इसमें दिखाई गई हैं। पाँच सात मिनट में ये साइकोलॉजिकल पार्ट इसमें शुरू हो जाएगा और यहाँ से ही मूवी जो है वो अब अपना रूप लेना स्टार्ट करती है। और जो ये स्प्लिट पर्सनैलिटी है, जो सिंगर है वो यही कहती है कि तुझे एक्टर नहीं बनना है, जाके उस ग्रुप को ज्वाइन कर। वहीं एक्ट्रेस की जो पर्सनैलिटी है वो यही कहती है कि तुझे एक्टिंग करनी है। और इसी स्प्लिट पर्सनैलिटी के कारण मीमा जो है वो रियलिटी और इमेजिनरी लाइफ में फ़र्क करना भूल जाती है और बहुत भयंकर रूप से फ़र्क करना भूलती है। फॉर एग्जाम्पल कि मैं आप लोगों को कहूँ, आपने वो इंसेप्शन मूवी देखी होगी, उसमें सपने के अंदर सपने में जाते हैं तो एक मन में एक वहाँ पर कोई थॉट बिठा देते हैं। तो कुछ एक ऐसा ही तरीका यहाँ पर है कि आप एक आप सपना देख रहे हैं और आपने सपने में एक बाइक खरीद ली, जो भी आपकी पसंदीदा बाइक थी, आपने वो बाइक चलाई, आप थक कर सपने के अंदर ही फिर सो गए। और जब आप रियलिटी में उठे तो आप उस बाइक को ढूंढ रहे होगे, क्योंकि आप फ़र्क नहीं कर पाओगे, क्योंकि आप सपने के अंदर भी सोच के सो चुके थे, तो आप रियलिटी और जो इमेजिनरी लाइफ है उसमें फ़र्क नहीं कर पाओगे। तो ऐसा ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और जो मीमा की जो पर्सनैलिटी, जो स्प्लिट पर्सनैलिटी की जो प्रॉब्लम है वो और ज़्यादा खतरनाक रूप तब ले लेती है जब उसे एक ब्लाइंड शो के अंदर या I think double blind double blind नाम के एक शो में उसे काम मिलता है। तो वहाँ पर एक रेप का सीन होता है, वहाँ पर जो उसका ये जो सीन होता है वो बहुत ज़्यादा भयानक होता है, इतना ज़्यादा खतरनाक होता है कि यार मैं भी एक बार सोचने पर मजबूर हो गया था यार ये क्या दिखा रहे हो यार। और साथ ही साथ एक न्यूड फोटोशूट भी होता है जिससे इसकी जो स्प्लिट पर्सनैलिटी है वो और ज़्यादा खुल के सामने आती है। वो अब इसको यही बार बार बोल रही है कि तेरी एक जो पर्सनैलिटी थी जब तू जब तू एक ग्रुप में थी वहाँ पर लोग तुझे पसंद किया करते थे, तू एक क्यूट इनोसेंट लड़की थी और एक अब देख तूने अपने आप को क्या बना लिया है। और मूवी में साथ ही साथ मर्डर होने शुरू हो जाते हैं। पहले एक जो मीमा का जो मैनेजर है उसको एक लेटर आता है जिसमें बम होता है, वहाँ से उसके आ, कहेंगे कि मर्डर तो नहीं होता लेकिन उससे वो काफ़ी ज़्यादा इंजर्ड हो जाता है। फिर राइटर का मर्डर होता है, फिर इसके बाद फोटोग्राफर का मर्डर होता है। और जो इसमें जो डायरेक्टर हैं उन्होंने इतनी बखूबी से इस मूवी को बनाया है कि आप लोगों को ये मूवी बहुत ज़्यादा एक कहूँगा कि दिमाग के आपके ढक्कन खोल देगी। <laughs> ऐसा नहीं है कि आपने भोंदुओं की तरह मूवी देखनी शुरू कर दी और ये मूवी समझ आ जाएगी, नहीं, ऐसा नहीं है। आपको खुद मेहनत करनी होगी। और मैं यही कहने वाला हूँ कि ये मूवी कम से कम दो बार देखो, तब इस मूवी का जो देखने का आपको फल मिलने वाला है कि हाँ इसमें एक्चुअल में क्या हुआ है। और डोंट वरी, मैंने आपको ऐसा कोई स्पॉइलर नहीं दिया और इसमें बहुत सारी चीज़ें मैंने नहीं बताई। ये तो एक कहानी थी कि हाँ ऐसा साइकोलॉजिकल थ्रिलर हॉरर चीज़ें इसके अंदर हैं और ऐसी स्प्लिट पर्सनैलिटी निकल के आती है और कैसे इस चीज़ को डील तो नहीं कहूँगा कि मैं मैं कुछ बताने नहीं वाला, तो खुद जाकर देखो इस मूवी को और मैं कसम से गारंटीड आप इस मूवी को बहुत ज़्यादा एंजॉय करने वाले हो। और डायरेक्टर ने जो इसके अंदर जो कलर, रेड कलर के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस किया है, आप रियली में इस मूवी के जो कलर हैं, जो करैक्टर हैं, हर चीज़ से, हर डायलॉग से बहुत ज़्यादा इंप्रेस होने वाले हो। मैंने नहीं देखी थी सच में, मैंने कोई एनिमे सीरीज़ इतनी खतरनाक तो मैंने आज तक कभी नहीं देखी। और जब ये देखी तो मैंने भी यार ये दो बार देखी, मैंने कहा यार समझ नहीं आया। और जब मैंने फर्स्ट टाइम इस मूवी को देखा तो दस मिनट के लिए मैं ऐसे बैठ गया कि यार ये है क्या, ये क्या बनाया है, कितना खतरनाक है यार ये चीज़। और तुम लोगों को देखना चाहिए यार कि कोई इंसान इतना परफेक्शन, इतनी अच्छी स्टोरी कैसे लिख सकता है। उससे आपको इंस्पिरेशन ज़रूर मिलेगी कि हाँ अपने काम को और बेहतरीन करने में। खैर मैं तो बहुत ज़्यादा इस चीज़ से प्रभावित हुआ हूँ कि इतनी ज़बरदस्त चीज़ें भी कोई इंसान लिख सकता है। कमाल की मूवी है। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा nine out of ten star. अगर किसी ने ये मूवी देख लिया तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी, और अगर नहीं देखी तो यार किस चीज़ का वेट कर रहे हो। आप चाह रहे हो कि अपने टाइम को ज़्यादा देर की नहीं है, दो घंटे से भी कम की टाइम के, और आप चाहते हो कि आपके एक टाइम का बहुत ज़्यादा टाइम है और अपने टाइम को यूटिलाइज़ करना चाहते हो, कुछ चीज़ें समझना चाहते हो, तो ये मूवी जाकर ज़रूर देखो। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।